एक employee का boss के husband के साथ affair हो जाता है इन दोनोंने एक दूसरे से बदला लिने की कोशिश की पर है बहुत ज़्यादा out of control हो गया Hello friends, आज मैं आपको passion है 2012 की एक Hollywood thriller movie explain करने वाला हूँ इसमें अलग-अलग turns आते हैं और इसकी ending भी बहुत twisted है तो अन तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इससे like और comment ज़रूर कर दीजिए अब बिना किसी दरी के explanation स्टार्ट करते हैं movie स्टार्ट होती है और हम अमारी main characters क्रिस्टीन और Isabella को देख सकते हैं ये दोनों मिलकर एक एड पर काम कर रहे थे एक एड एजनसी में क्रिस्टीन और Isabella की boss है जिस एड पर ही work कर रहे थे ये दोनों को पसंद नहीं आई काम करते हो थोड़ी सी drink वेगरा भी करते हैं ये दोनों एक दूसरे की अच्छी friends बन गई थी जब क्रिस्टीन का husband डर किया आया तो Isabella यहां से चली जाती है जाने से बहले क्रिस्टीन ने Isabella को उसका scar gift किया बाहर बहुत ही थन्ड थी और वो उसके लिए care करती थी रात में सोते वक्त Isabella को और एक ad का idea आया वो अपने assistant को घर बर बुलाती है और इस ad को shoot कर लेते है अगली दिन यह advertisement वो क्रिस्टीन को दिखाती है क्रिस्टीन को यह बहुत ही जादा पसन आई actual में क्रिस्टीन जाकर लंडन में इसका presentation देने वाली थी पर वो कहती है कि अब तुमें इसके बारे में सब कुछ पता है तो इसावेला क्यों भीजने वाली थी इसावेला भी इसके लिए excited हो जाती है जब अपने client से मिली तो client को भी बहुत अच्छा लगा था इसावेला की assistant डानी उसे बहुत पसंड करती थी उसके साथ time spent करना चाहती थी आज इनका presentation जल्दी हो कया था तो गहती है कि हम dinner के लिए जा सकते है कुछ shopping कर सकते है पर इसावेला ने उसे मना कर दिया इसावेला कहा पर जाती है इस पर डानी ने नजर रखी तो डानी नोटिस करती है इसावेला डग से मिल रही थी जो कि क्रिस्टिन का husband है उन दोनों में affair चल रहा था रात में दोनों intimate हो जाते है intimate होते वक्ट डग ने एक वीडियो भी शूट किया था इसके बास हम देखते है कि इसावेला फिर से क्रिस्टिन के पास आ चुकी है क्लाइन के साथ इन तीनों की meeting चल रही थी अगर सब कुछ ठीक हो तो जिसने एड क्रेट किया है उसे न्यू यॉक में जाने का चांस मिलेगा इनकी client के साथ meeting बहुत ही अच्छी होती है पर क्रिस्टिन ने इस advertisement का पूरा credit ले लिया उसने इसावेला के बारे में कुछ भी बात ही नहीं की इसावेला उसे बुछ थी है कि तुमने ये क्यों किया क्रिस्टिन ने कहा कि एक game होता है इसमें आपको जब opportunity मिले तब आपको ले लेनी चाहिए आपको इसी तरीके से लोगों का potential use करना पड़ता है और तुम्हें क्या फरक पड़ता है फाइनली हमारी टीम जीच चुकी है ये एक teamwork है इसावेला इस बात से upset दो थी पर इस बात को जाने देती है जब डानी को पता चला कि हुआ क्या है तो new ad लेकर वो इसावेला के पास आई तो गहती है उन लोग को actual में पता ही नहीं कि तुमारा vision क्या था सारी चीज़े और change कर रहे है इस बात को भी इसावेला ignore कर देती है next scene में हम देखते है कि आज रात इसावेला और क्रिस्टिन ये दोने एक fashion show में आये हुए थे इसावेला को एक shoes बहुत पसंद आये जो क्रिस्टिन उसके लिए buy कर लेती है अब इसके बाद ये दुनों party में जा रहे थे क्रिस्टिना गहती है तुम मुझे अपनी आप की याद दिला दियो मैं भी तुमारी तरह थी पर इसके बाद मेहनत करकर मैं इस मुकाम पर बहुच चुकी हूँ party पर बहुचने के बाद क्रिस्टिना इसावेल को एक क्लाइंट से बात करने के लिए गया दिया उसने कहा कि अगर इस क्लाइंट को तुम कनवर्ट कर पाओ तो इसका अकाउंट में तुमें दे दूंगे ये इसावेल के लिए बहुत ही अच्छया opportunity थी इस party में क्रिस्टिन को एक आदमी ने अप्रोच किया वो आदमी बहुत ही ड्रंक था और past में क्रिस्टिन और उसमें affair था इस वज़े से वो आज रात भी उसे मिलना चाहता था पर क्रिस्टिन गया दिया कि तुम ड्रंक हो घर जाओ इस सारी बात ड्रंक ने देखी थी शायद यही रिज़न है ड्रंक भी क्रिस्टिन पर चीट करता है क्रिस्टिन जब घर पर चले के तो ड्रंक और इसावेले दोनों एक साथ घर पर जाते है ड़क ने उसे कहा कि कृष्टिना जिस तरीके से लगती है उस तरीके से है नहीं वो बहुत ही डेंजर ऐसे है उसे लोगों के साथ खेल खेलना अच्छा लगता है ओफिस में मिटिंग खतम हो जाने के बाद कृष्टिना इसावेला को रोक ले दिया वो कहती है कि मैने तुमसे क्रेडिट शुरा लिया क्या अब भी तुम उससे नाराज हो प्लीज इस बात को जाने दू मैं तुम्हारे लिए बहुत ही केर करती हूँ मैं तुमसे प्यार करती हूँ ये बात सुनकर इसावेला शाक हो के वो उसे I love you नहीं कहती क्रिस्टिना ने फिर उसे एक स्टोरी बता है वो कहती है मैं जब छोटी थी तो मेरी एक ट्वीन सिस्टर भी हुआ करती थी हम दोनों के बास एक छोटी सी बाइसिकल थी मेरी सिस्टर यह बहुत ही अच्छे से राइड करती थी और मैं हमेज़ा उसके पीछे रह जाती थी एक दिन मैंने डिसाइड गया कि मैं भी उसके आगे जाऊंगे वो बहुत स्पिर्ड में थी पर अचानक से उसके सामने ट्रक आ गया मेरी ट्वीन सिस्टर ने मुझे बचाने के लिए मुझे आगे डखल दिया और वो खुद इसके सामने आके उसकी इस एकसिडन में डेथ हो गई थी इसके बाद मेरे पैरेंस ने मुझे कभी भी I love you नहीं का ये सब सुनकर इजावेला क्रिस्टिन को I love you कह देती है ये दोना एक दूसरे को हक करते है इसावेला ने क्रिस्टिन को सहारा दिया थोड़ी देर में यहाँ पर डख आया क्रिस्टिन उसे बात करती है खहती है तुमने कमपनी से जो भी पैसे चुरा है ये सब कुछ तुमें आप वापस देने बढ़ेंगे हमारी न्यूयोर्क की ब्रैंच और तुम पकड़े जाओगे डख ने कहा कि मैं सारे पैसे वापस कर दूँगा मुझे सिर्फ एक दो मन चाहिए पर क्रिस्टिन इस बात के लिए मानने के लिए रेड़ी नहीं थी नेक्सीन में इसावेल को अपनी सेग्रेटरी से पता चला कि उसके एड बनने नहीं वाली है उसमें क्रिस्टिन ने बहुत सारे चेंजेस किये इस वज़े से क्लायन को पसंद नहीं आ रही थी लिफ्ट में जब डर्क और इसावेला मिले जो एड उसने क्रेट की थी इसे वो टेस्ट करना चाहती थी तो डार्कली यूटूब पर डाल लेती है रात में अपनी एजेंसी से कॉल आया सिर्फ पाच गंटे में उसकी एड को 10 मिलियन व्यूज मिले थे क्लायन इस बात से बहुत ही खुश था नेक्स डें इन सब की मिटिंग होती है अब नियॉयॉक जाने के लिए क्रिस्टिन को छोड़कर वो इसावेल को चूज करते है इस बात से क्रिस्टिन को बुरा लगा इसावेल गयती है कि मुझे भी तुमारे जैसे ओपर्चुनिटी मिले और मैंने इसको पा लिया यह सिर्फ बिजनेस है डग आज इसावेला को बहुत ही मिस कर रहा था उसे कॉल कर गए क्रिस्टिन ने उसके साथ जो भी किया इसके बारे में सब कुछ उसे बता देता है कहता है कि वो बहुत ही डेंजरस है इसावेला ने का कि उसके बचपन में उसके ट्वीन सिस्टर के साथ जो भी हुआ था इसे वज़े से शायद वो इस तरीके से टफ है डग कहता है उसके कोई भी ट्वीन सिस्टर नहीं है सिर्फ तुमारी सिंपती पाने के लिए तुमें कोई भी स्टोरी बता रही थी इसावेला जब काम करे रही थी क्रिस्टिन उसे वीडियो कॉल कर दिया इसमें डग और इसावेला जो इंटिमेट हो रहे थे ये वीडियो इसावेला को दिखा दिया इस बात से वो बहुत ज़्यादा डिस्टरब हो गई पार्किंग में अपनी गाड़ी को भी ठोक देती है वो बहुत द्रोई नेक्स डे डैनी इसावेला के पास है वो कहती है डग ने कंपनी से बहुत सारे पैसे चुराए थे शायद इसी वज़े से वो बहुत ही स्टेंजली बिहेव कर रहा था आज ओफिस के एक पार्टी है उसमें भी उसे वो इन्वाइट कर लेती है क्रिश्टी ने सबसे कहा कि ओफिस में काम करते होग लोग बहुत ही अजिवजिब चीज़े करते है अलग-अलग employees के security footage वो दिखा रही थी जैसे कि कुछ लोग client की meeting के बाद बहुत ही ज़ादा गुसा हो जाते है यह सारी clips इसमें थी कल रात Isabella ने गुसे में अपनी गाड़ी को ठोक दिया था वो वही रोने लग गई थी यह भी clip उसने पूरे office के सामने दिखाए Isabella को embarrass करना चाहती थी वो disturb हो गई और थोड़ी सी जाद़ स्लिपिंग पिल वो ले ले दिया अगली दिन क्रिस्टिन ने Isabella को अपने office में बुलाया वो गय थी कि तुमने मुझे ऐसा कैसा email बेजा इसमें लिखा है कि मैं कभी भी तुम्हें छोड़ूंगी ने मैं तुमसे revenge लूंगी एक्च्वर में email क्रिस्टिन ने Isabella का computer से खुद लिखा था अब वो उसे fire करना चाहती थी Isabella गुस्सा होकर क्रिस्टिन को kiss कर ले थी कहती है तुम्हें तो यहीं चाहिए था वो उसे हमेशा के लिए फसाना चाहती थी इस सब बात Danny ने सुन लिए फिर क्रिस्टिन ने Danny से बात की कहती है तुम्हें अब resign करना पड़ेगा Danny कहती कि मैं ऐसा क्यों करूंगी क्रिस्टिना कहती कि अगर तुम्हें नहीं किया तुम्हें कहूंगी कि तुम्हें मुझे sexually assault किया है मैं यहा की बॉस हूँ सब लोग मेरी बात मानेंगे Danny इस बात से डिस्टब होगी आज रात क्रिस्टिना के यहाँ पर पार्टी थी और इसावेला एक प्ले दिखने के लिए गई इस पार्टी में ड्रंक होकर डर्क वहाँ पर बहुच जाता है सब के सामने तमाशा खड़ा करने की कोशिश करता है इस बात को क्रिस्टिन ने कंट्रोल कर लिया था अचानक से क्रिस्टिन के घर बर कोई मास्क लगा करा है और उसे हो मार देता है रात में इसावेला बहुत ही डर कर उठी उसे लगा कि यह सब उसका सपना है पर यह एक्च्छल में हुआ था उसके डौर पर नौक आई तो पुलिस की थी पुलिस को लगता है कि इसावेला ने सब कुछ किया है मर्डर सिन पर उसका स्कार्फ हुने मिला था आज रात इसावेला ने बहुत सारे स्लिपिंग बील्ज ली थी तो क्या बात कर रही थी उसे ही समझ में नहीं आ रहा था पुलिस को सारे सबूत ये इजावेला के खिलाफ ही लगते है उसने उसे बहुत बार पूछा तो फाइनली इजावेला इसके लिए हा कह देती है यहां उसने ही मर्डर किया है सब कुछ हो जाने के बाद जब उसे होश है तो वो डारेक्ली जेल में थी अपने लॉयर को कॉल करती है कहती है कि मैंने कुछ भी नहीं किया जब मेरा कन्वेशन आप सब लोग ले रहे थे तो मैं बिल्स पे थी इस वज़े से मैं कुछ भी बोल सकती थी ये जाकर वे फिर से जस से बात करते है क्रिश्चिना कहती कि मेरा सकर्फ इस तरीके से फटा हुआ नहीं था वो अब भी घर पर होगा मैंने मर्डर नहीं किया है पुलिस विवाद है वो कहती है कि तुमने क्रिश्चिना को धमकी दी थी इसका इमेल उसके पास है इसाबेला इस पर डेट दीखती है उसने कहा कि इस डेट के बाद ही नेक्स डेए उसने मुझे बहुत ही जलील किया था अगर आपने सब लोगों से बात की तो वो भी कहेंगे कि क्रिश्चिना मुझे बरबात करना चाहती थी इसाबेला सिर्फ एक ही चीज मांग रही थी कहती है मुझे घर जाने दो वहाँ पर मैं सकार्फ ढूंड लूँगी फिर सब पुलीस वेगरा मिलकर फिर सही इसकी इन्वेस्टिकेशन करते है क्रिश्चिना उस राद बैले देखने के लिए गई हुई थी वहाँ पर सीट की वज़े से कुछ लोगों से उसका जगड़ा हुआ था इस वज़े से ठेटर के एक इंप्लॉई को उसके बारे में पता था इससे प्रूव होता है कि उससरा तो बैले देखने के लिए गई हुई थी जब वो सकार्फ ढूणने के लिए गए तो इसावेला सकार्फ ढूणने का बहुत कोशिश करती है पर ढूण नहीं पाती है यहाँ पर पुलिस को एक फाइल मिली जिससे पता चलता है इस डग ने कमपनी से पैसे चुराए थे पुलिस इसावेल से कहते है तुमने इसके बारे में हमें बताया क्यों नहीं एक एविडान्स है डग ने क्रिस्टिन को मारा हो सकता है इसावेला ने कहा कि वो कभी भी ऐसा नहीं करेगा इस वज़े से मैंने तुम्हें बताया नहीं था इसावेला को फेसे जेल में डाल दिया गया था उसके सेक्रेटरी डानी उसे मिलने के लिए आई वो डानी से गहती है मेरा स्कार्प मेरे घर में ही है प्लीज उसे तुम ढून लो इसे हमें बस सकती हो ये डानी ढूनने के लिए गई उसे भी मिलने रहा था पर उसके बाद ड्राय क्लिनिंग वाली घर पर आई वो इसे वाश करने के लिए लेकर गई थी अब सकार्प मिलने के बाद पुरा शक टर्क पर जाता है पुलिस ने उसके घर के तराश ली गाड़ी में खुन से लटपद एक सकार्प उने मेलता है और ये सकार फटा हुआ भी था सारा मर्डर का ब्लेम ये डर्क पर आ जाता है नेकसिन में हम देखते हैं कि इसावेला फ्री होके इसका सेलिबरेशन वो डानी के साथ कर रही थी वो आज बहुत ही खुश थी ये दोनों मिलकर फिर से न्यू एड पर काम कर रहे थे तब इसावेला उसे किस करने लग दिया इसावेला उसे दूर हो गए कहती कि तुम ये क्या कर रही हो हमारे बीस में कुछ भी नहीं है इस बाद से डिस्टर हो गए उस राद मैंने तुम पर नज़र रखी थी तुमने जान बुश कर बैले में फाइट की थी ताकि लोगों को लगे कि तुम वहाँ पर रही थी स्टोर में जाकर तुमारे पास जिस तरीके से सकाफ था उसे तरीके से और एक सकाफ तुम लेकर आई क्रिस्टिन के घर पर जाकर उसे तुमने मार दिया सकारफ का एक पीस तुमने क्रिस्टिन के हाथ में रखा और दुसरा पीस ये डग के कार में सारा कुछ तुमारा पहले से ही प्लान था तुम्हें मर्डर करते होग मैंने रेकॉर्ड कर लिया था अगर तुम अब मेरी नहीं बनी तो मैं सारी recording police officer को भीज़ दूँगी इसके बात एक second में Isabella भी पलड़ गई वो भी Danny से I love you कहती है ये दोनों फिर relationship में आ गए थे next time में हम देखती है कि Christian का funeral था इस funeral पर उसकी twin sister भी आई हुई थी जैसा डग ने Isabella से कहा था Christian बहुत ही manability है वो तुमें कुछ भी जूटी story सुना रही है ये बात सही थी Christian की step sister अब भी जिन्दा थी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबको आज के sponsor के बारे में बता आए जाता हू 1X Bet इस website पर आप free में live matches देख सकते हो sports में betting करकर भी आप यहाँ से पैसे कमा सकते हो वीडियो की description में मैंने website का link दे दिया है और tails ये promo code भी आप use कर सकते हो link या promo code से अगर आप sign up करते हो तो आप जो भी deposit करोगे उस पर 130% extra bonus आपको मिलेगा तो जाकर एक बार इस website को ज़रू चेक कीजिएगा मैं तो आप से free के matches यहाँ पर ही देखूँगा फिर से वीडियो में आगे बढ़ते है एक रहाज जब Danny और Isabella सोई हुए थे तो Danny का हो secret mobile बजने लग जाता है इसी mobile में उसने evidence शुपाए हुआ था अगर Isabella को यह mobile मिल जाता है तो उसे Danny के साथ नहीं रहना पड़ेगा इसे वो जल्दी से ढूडने लग जाती है पर Danny और उसमें इस बात को लेकर fight हो गई Isabella ने गला खोटकर Danny को मार डाला अपनी आखरी सास लेते हुए Danny ने अपने पेर से send button दबा दिया था एक लिए पुलिस officer को चली गई हम देखते हैं कि क्रिस्टिन की sister Isabella के पास आए उसे गला खोटकर वो बेहोश कर देती है जब क्रिस्टिन को होश आया तो बहुत ही देर हो चुकी थी Danny की dead body उसके पास पड़ी थी और पुलिस को सब कुछ पता है उनके पास उसके खिलाब सबूत भी है इसी वज़े से उसका सच सामने आ चुका है अब उसने जो भी क्या इसके सजा उसे भूगत नहीं पड़ेगी अगर हम इस मूवी में देखें तो Danny, Isabella और Christina ये तीनों evil characters थे एक दूसरे को हर्ड करने की चक्कर में इन तीनों को भूगतना पड़ा इसे के साथ आज का वीडियों खतम करते अगर आप कोई अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर देजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम वीर से मिलेंगे और एक नमूई के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया